नमस्कार, मैं हूं सुशील कुमार, आप देख रहे हैं PRAVASI EXPRESS. पॉलिटिकल किस्सा में आज हम जिक्र करेंगे एक ऐसे राज्य का जहां दो दो मुख्यमंत्री बने हैं। जी हां, आपने ठीक सुना। संविधान के मुताबिक प्रदेश का एक ही मुख्यमंत्री होता है, लेकिन एक हालात, एक प्रदेश में हालात ऐसे बन गए कि SUPREME COURT ने दो दो मुख्यमंत्री को एक साथ अपॉइंट कर दिया। यही आपको आज बताएंगे। देखिए हमारा पॉलिटिकल किस्सा। ये वाक्या फरवरी 1998 का है, जब देश में 12वीं लोकसभा का चुनाव चल रहा था। उस समय देश की सभी पार्टियां दिल्ली की राजगद्दी पर कब्जा जमाने का मंसूबा पाले धुआंधार प्रचार प्रसार कर रही थी। नवाबों के शहर लखनऊ में भंग लोकसभा में विपक्ष के नेता रहे अटल बिहारी वाजपेयी फिल्म निर्देशक मुजफ्फर अली के खिलाफ चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे थे, तो उसी शहर में एक संवैधानिक पद पर आसीन एक शख्स सियासी शतरंज की बिसात पर खुद प्यादा बन रहा था। जी हां, वो शख्स कोई और नहीं बल्कि उस वक्त के उत्तर प्रदेश के राज्यपाल ROMESH BHANDARI थे। दरअसल 21 फरवरी 1998 तक उत्तर प्रदेश के कई सीटों पर चुनाव हो चुका था और बाकी सीटों पर अगले दिन यानी 22 फरवरी को वोटिंग होनी थी। चुनावी प्रचार के सिलसिले में उस वक्त के तत्कालीन मुख्यमंत्री KALYAN SINGH गोरखपुर में चुनावी रैली को संबोधित कर रहे थे, तो वहीं प्रदेश भाजपा अध्यक्ष राजनाथ सिंह लखनऊ में एक प्रेस वार्ता कर लोकसभा में जीत की गणित समझा रहे थे। ठीक उसी दरमियान उत्तर प्रदेश की राजधानी में सियासी उठापटक का नया दांव खेलते हुए बहुजन समाजवादी पार्टी की उपाध्यक्षा मायावती पत्रकारों के सामने प्रदेश के KALYAN SINGH सरकार को उखाड़ फेंकने का दावा कर रही थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद मायावती अजीत सिंह की किसान कामगार पार्टी, जनता दल और सरकार का समर्थन कर रहे लोकतांत्रिक कांग्रेस के विधायकों को साथ लेकर सीधे राजभवन पहुंच गई और लोकतांत्रिक पार्टी के कोटे से KALYAN SINGH सरकार में ट्रांसपोर्ट मंत्री JAGDAMBIKA PAL को मुख्यमंत्री बनाने का प्रस्ताव रख दिया। बसपा समेत कई पार्टियों के समर्थन के बाद समाजवादी पार्टी सुप्रीमो मुलायम सिंह यादव ने JAGDAMBIKA PAL के समर्थन में राज्यपाल ROMESH BHANDARI को पार्टी का समर्थन पत्र भी भेज दिया। उधर गोरखपुर में जैसे एक खबर मुख्यमंत्री KALYAN SINGH को लगी, वे आनन फानन में राजभवन पहुंच गए और राज्यपाल ROMESH BHANDARI से बहुमत सिद्ध करने का समय मांगने लगे, लेकिन राज्यपाल ने KALYAN SINGH की एक न सुनी और उसी रात करीब 10 बजे KALYAN SINGH सरकार को राज्यपाल ने बर्खास्त कर करीब दस बजकर सोलह मिनट पर JAGDAMBIKA PAL को मुख्यमंत्री और उनके साथ चार और मंत्रियों, जिसमें नरेश अग्रवाल, राजाराम पांडे, बच्चा पाठक और हरिशंकर तिवारी थे, उनको भी मंत्री पद की शपथ दिला दी। लोकतांत्रिक कांग्रेस के अध्यक्ष और KALYAN SINGH सरकार में बिजली मंत्री रहे नरेश अग्रवाल को उप मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया।
22 फरवरी को अटल बिहारी वाजपेयी ने अपना वोट डालने के बाद सरकारी गेस्ट हाउस में ही आमरण अनशन शुरू कर दिया और राज्यपाल के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। उधर दिल्ली में राष्ट्रपति के आर नारायणन ने प्रधानमंत्री इंद्र कुमार गुजराल को पत्र लिखकर लखनऊ के घटनाक्रम और उसमें ROMESH BHANDARI की भूमिका पर असंतोष जाहिर किया, लेकिन असल ड्रामा तो लखनऊ के सचिवालय में हो रहा था। सुबह सुबह सचिवालय में स्थित मुख्यमंत्री के चैम्बर में JAGDAMBIKA PAL जाकर जम गए। वहीं दूसरी तरफ बर्खास्त मुख्यमंत्री KALYAN SINGH भी सचिवालय पहुंच गए, लेकिन उनके सचिवालय पहुंचने का कोई फायदा नहीं था क्योंकि उस वक्त संवैधानिक रूप से JAGDAMBIKA PAL ही मुख्यमंत्री थे। सचिवालय में मुख्यमंत्री की कुर्सी पर JAGDAMBIKA PAL को विराजमान देख KALYAN SINGH कैंप ने अब न्यायपालिका का रुख अपनाया और 22 फरवरी को ही KALYAN SINGH सरकार में मंत्री रहे नरेंद्र सिंह गौर ने ALLAHABAD high court में याचिका दाखिल कर मांग की कि राज्यपाल ROMESH BHANDARI के एक्शन को असंवैधानिक करार दिया जाए और KALYAN SINGH सरकार को बहाल किया जाए। उनकी याचिका पर 23 फरवरी को ALLAHABAD high court ने JAGDAMBIKA PAL की सरकार को अवैध करार दे दिया और साथ ही KALYAN SINGH सरकार को बहाल करने का आदेश भी दे दिया। हाई कोर्ट के इस आदेश के साथ ही अटल बिहारी वाजपेयी ने अपना अनशन समाप्त कर लिया था। अब हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ SUPREME COURT जाने की बारी JAGDAMBIKA PAL कैंप की थी। वो SUPREME COURT गए भी, लेकिन इसी दरमियान उन्हें एक बड़ा झटका लग चुका था। उप मुख्यमंत्री नरेश अग्रवाल और मंत्री हरिशंकर तिवारी समेत लोकतांत्रिक कांग्रेस के अधिकांश विधायक वापस KALYAN SINGH कैंप में लौट चुके थे। मुख्यमंत्री JAGDAMBIKA PAL की तो हालत ऐसी हो गई थी कि सचिवालय भवन में CM की कुर्सी पर बैठे होने के बावजूद उन्हें पानी मांगने पर एक घंटे बाद पानी का ग्लास मुहैया कराया जाता था। साथ ही नाश्ता मांगने पर दोबारा पानी का ग्लास सामने रख दिया जाता था। दरअसल तेईस फरवरी की शाम तो एक दफा ऐसा भी हुआ कि जब JAGDAMBIKA PAL ने सचिवालय के स्टाफ से नाश्ता मांगा तो उन्हें बहुत थोड़ा सा बिस्कुट वगैरह मुहैया कराया गया और जब पाल ने इस पर सवाल किया तो उनके स्टाफ ने कहा, साहब, KALYAN SINGH का जो नाश्ता बचा था वही आपको दिया हूं। तो ये हालत हो गई थी मुख्यमंत्री JAGDAMBIKA PAL की। लेकिन खैर 24 मार्च को उनकी याचिका पर SUPREME COURT में सुनवाई हुई। SUPREME COURT के सामने भी अजीब स्थिति थी। एक तरफ राज्य के संवैधानिक प्रमुख यानी राज्यपाल का फैसला तो दूसरी तरफ हाई कोर्ट का जजमेंट, दोनों एक दूसरे के विरोधाभासी। ऐसे में SUPREME COURT ने संविधान के कस्टोडियन की वो अपनी भूमिका का निर्वाह करते हुए रास्ता निकाला और कहा, अगले 48 घंटे के भीतर विधानसभा में कैमरे की निगरानी में कंपोजिट फ्लोर टेस्ट होगा और उसमें जो जीतेगा उसे मुख्यमंत्री माना जाएगा। तब तक के लिए दोनों JAGDAMBIKA PAL और KALYAN SINGH के साथ मुख्यमंत्री जैसा व्यवहार किया जाएगा, लेकिन कोई भी नीतिगत फैसला कंपोजिट फ्लोर टेस्ट के बाद ही होगा।
कंपोजिट फ्लोर टेस्ट का मतलब यह है कि दोनों मुख्यमंत्री एक साथ विश्वास प्रस्ताव रखेंगे और उस पर एक साथ वोटिंग होगी। वोटिंग में जिसके साथ ज्यादा विधायक होंगे उसे वोटिंग का नतीजा घोषित होने के समय से मुख्यमंत्री, जबकि हारने वाले की मुख्यमंत्री पद पर दावेदारी वोटिंग के नतीजे के साथ ही खारिज हो जाएगी। 26 मई की सुबह विधानसभा में कंपोजिट फ्लोर टेस्ट की प्रक्रिया शुरू हुई। देश विदेश की मीडिया की मौजूदगी में विधानसभा की कार्यवाही शुरू हुई। SUPREME COURT के आदेशानुसार 16 कैमरे लगाए गए थे और बेहद शांतिपूर्वक तरीकों से कार्यवाही चल रही थी। लेकिन सबसे मजेदार सीन तो विधानसभा के अंदर की सीटिंग अरेंजमेंट का था। विधानसभा अध्यक्ष केसरीनाथ त्रिपाठी के दोनों तरफ दो कुर्सियां लगाई गई थी और उन पर दोनों मुख्यमंत्री को बिठाया गया था। शाम के वक्त 425 सदस्यों की विधानसभा में जब कंपोजिट फ्लोर टेस्ट का नतीजा आया तब मुख्यमंत्री पद पर JAGDAMBIKA PAL की दावेदारी खत्म हो चुकी थी और KALYAN SINGH को मुख्यमंत्री घोषित किया जा चुका था। तो ये किस्सा था कि किस तरह से उत्तर प्रदेश में देश का एक पहला ऐसा राज्य है जहां ऐसा भी समय आया जिसमें दो-दो मुख्यमंत्री रहे। तो दोस्तों, आपको ये किस्सा कैसे लगा कमेंट कर जरूर बताइएगा।